सब अपने दिल की सुनते हैं, पर आप में से बहुत से लोगों ने उसकी नहीं सुनी, क्योंकि उनका एज था 20 से 50 साल।
सवाल यह है कि heart attack से आप आखिर कैसे बचें और।
रहा है, कोई जिम में वर्कआउट कर रहा है और अचानक उनकी मौत।
तो कहीं अगला नंबर आपका तो नहीं? डरिए मत, पर सवाल यह है कि जो फिट लोग अपनी जान heart attack से गंवा रहे हैं, क्या वो कोरोना वैक्सीन की वजह से या जिम की वजह से या कुछ और? एक रिपोर्ट बताती है कि जो heart attack में मौत के मामले 2015 तक तीसरे नंबर पे थे, वो आज भारत में पहले नंबर पे है। 10-15 साल पहले तक दिल की बीमारी को बुढ़ापे से जोड़ा जाता था, पर आजकल के हादसे तो कुछ और ही बोल रहे हैं। डॉक्टर्स के हिसाब से देश के युवाओं का दिल कमज़ोर हो रहा है, क्योंकि कोविड के बाद से जीवन में तनाव, कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक मशीन पर ज़्यादा देर तक काम करना, physical activity ना करना और गलत खाना खाने की आदत, ये सब हमारे हार्ट को बर्बाद कर रही है। और आजकल के स्टूडेंट्स का डेली लाइफस्टाइल भी यही हो गया है। अगर बात करें खाने पीने की, तो उसमें हम लोग तीन चीज़ें ऐसी जोड़ चुके हैं जिनको साइंस की लैंग्वेज में थ्री वाइट पॉइजन कहा जाता है। और ये तीनों चीज़ें हैं चीनी, नमक और मैदा। डॉक्टर्स के हिसाब से हमें एक दिन में 30 ग्राम से ज़्यादा चीनी नहीं खानी चाहिए, पर उससे ज़्यादा की तो हम चाय पी जाते हैं। और मैदा तो पेट में जाते ही इंटेस्टाइन में चिपक जाता है, जिससे मोटापा बढ़ता है और डाइजेशन भी स्लो होता है। पर इन सबसे heart attack कैसे? तो देखिए, हमारी कोरोनरी आर्टरी जो हार्ट को फंक्शन करने में हेल्प करती है, ये सब खाने पीने की वजह से ब्लॉक हो जाती है, जिससे हार्ट को ऑक्सीजन नहीं मिल पाता। साइंस की दुनिया में इसे atherosclerosis कहते हैं, जिससे फाइनली आपकी जान भी जा सकती है। तो अब आपको ही डिसाइड करना है कि क्या खाना है, कितना खाना है, क्यों खाना है, क्योंकि आपका दिल आप ज़्यादा आपके पेट की सुनता है।